Good morning class, ninth class है तो हम आपको साखी पढ़ा रहे थे, जिसमें हमने दस तक पढ़ा दिया है। आज ग्यारह से शुरू करते हैं। कबीरा कहा, गर्बियो, ऊँचे देखी आवास, कल ही परियु भवे लोटड़ा, ऊपरी ऊपरी जामे घास। तो कबीर दास जी कहते हैं कि धन वैभव पर कभी अभिमान नहीं करना चाहिए। यदि किसी के पास महल है तो उसे कभी भी अभिमान नहीं करना चाहिए। इसका अस्तित्व तो क्षण भर पर ख़त्म हो जाएगा। इन पर कल परसों अर्थात शीघ्र ही घा, घास जमेगी। कहने का तात्पर्य यह है कि ये नष्ट हो जाएगा और इस महल पे एक ना एक दिन घास जम जाएगी। अगला, यह संसार, यह ऐसा संसार है जैसे सबेल फूल, दिन दस के व्यवहार को झूठे रंग ना भूली। तो प्रस्तुत साखी में कबीर दास जीव आत्मा को संसार की निरसता बताते हुए उन्हें चेतावनी देते हैं। कबीर दास जी कह रहे हैं, यह संसार समेल के फूल के समान आकर्षक है, किंतु क्षण भर में नष्ट होने वाला है। तात्पर्य यह है कि जैसे समेल का फूल बहुत ही सुंदर और आकर्षण लगता है, किंतु शीघ्र ही नष्ट हो जाता है, उसी प्रकार बाहर से सुंदर दिखने वाला यह संसार भी क्षणिक है। कबीरदास जी कहते हैं, इस संसार में थोड़े दिनों के लिए आकर यहाँ के मिथ्य आकर्षण में फंसकर अपने आप को परमात्मा, अपने आप को, अपने आप को और परमात्मा को नहीं भूलना चाहिए। तात्पर्य यह है कि यह संसार सत्य नहीं है, सत्य तो परमात्मा है। अतः संसार के आकर्षण में फंसकर परमात्मा को कभी नहीं भूलना चाहिए। अगला, इही औसरी चेत्या नहीं, पशु ज्यो पाली देह, राम नाम जड़या नाही, अति पड़ी मुख सेह। तो प्रस्तुत साखी में कबीर दास जी ने मानव शरीर धारण कर राम नाम का संस्मरण करना चाहिए। तो कबीर दास जी कह रहे हैं, मानव शरीर धारण करने के बाद हमें राम नाम का संस्मरण करना चाहिए। इस अवसर पर अर्थात मानव शरीर धारण करने पर तू सावधान नहीं हुआ और पशु के समान शरीर को पालता रहा, राम नाम का संस्मरण नहीं किया, तू अपने को नष्ट हुआ समझा, क्योंकि मृत्यु होने पर तेरे मुख में राख ही पड़ेगी, अर्थात यह शरीर भी मिट्टी में मिल जाएगा। अतः राम नाम का संस्मरण करके आवागमन के बंधन से छुटकारा पाले। तो कबीरदास जी कह रहे हैं, अगर तू अपने शरीर, जैसे ही तू जन्म लेता है, इसके बाद राम नाम का स्मरण करना शुरू कर दे, जिससे कि तू इस संसार में आवागमन मतलब जन्म और मृत्यु के बंधन से हमेशा के लिए छुटकारा पा ले। यह तन यह तन काचा कुंभ है, लिया फेरी था साथी, डबका लागी फूट गया, कछु न आया हाथी। तो कबीर दास जी कहते हैं, मनुष्य जिस शरीर को तू साथ लिए फिरता है, यह कच्चे घड़े के समान है। जैसे कच्चा घड़ा धक्का या ठोकर लगने पर तुरंत ही टूट जाता है, उसी प्रकार यह मृत्यु का धक्का लगने पर भी शरीर नष्ट हो जाता है। जैसे कच्चे घड़े होते हैं, उस पर जब धक्का लग जाए या ठोकर लग जाए तो वह टूट जाता है। वैसे ही हमारा शरीर भी है, यह भी मृत्यु का धक्का लगने पर पूरी तरीके से नष्ट हो जाता है। इस प्रकार मानव खाली हाथ इस संसार से चला जाता है और उसे इस संसार से कुछ भी प्राप्त नहीं होता। अगला, कबीर कहा गर्बियो देही देख सुरंग, बिछड़िया मिलबो मिलबो ना नहीं जो कंचली भुजंग। तो कबीर दास जी कहते हैं, सुंदर शरीर को प्राप्त कर अभिमान नहीं करना चाहिए, क्योंकि जब मृत्यु का समय यह जीव से अलग हो जाता है। कबीर दास जी कह रहे हैं कि सुंदर शरीर पे कभी भी अभिमान नहीं करना चाहिए, क्योंकि जब मृत्यु आती है तो शरीर हमसे, ये जो सुंदर शरीर है वो हमसे अलग हो जाता है, तो फिर उसी प्रकार नहीं मिलता जैसे सांप के, सांप की केचुली उसके शरीर से अलग हो जाती है, फिर उसे दोबारा नहीं मिलती। उसी तरीके से जैसे जब हमें, जब हमारी मृत्यु होगी तो हमारे भी सुंदर शरीर हमेशा की तरह नष्ट हो जाएगा, जिस तरीके से सांप की शरीर से उसकी केचुली निकलती है और कभी उसके शरीर पर नहीं लगती। तो बच्चों, अब हम आपको कैसे क्वेश्चन आएंगे एग्जाम में वो बता देते हैं। तो इस तरीके से क्वेश्चन बनते हैं कि निम्नलिखित पद्यांश का संदर्भ सहित व्याख्या करते हुए उनके काव्य सौंदर्य लिखिए। तो ये जो पद दिया हुआ है इसकी आपको संदर्भ, प्रसंग और व्याख्या लिखनी है और इसका काव्य सौंदर्य लिखना है।